Hello everyone, welcome back to the achiever zone. तो रेडी हैं आप सभी लोग आज की क्लास के लिए? लास्ट टाइम पे जो हम लोगों ने पढ़ा वो venn diagram था और आज इसी का पार्ट टू हम लोग यहाँ पर लाए हैं और इस पार्ट टू के अंदर भी हम लोग कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो डिस्कस करने वाले हैं। जो सेशन है आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बेसिक कॉन्सेप्ट वहाँ मैं आपको बता चुका था, कितने तरीके से टाइप बनते हैं वही बता चुका था। तो आज की क्लास हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मेरा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, आप लोग जानते हैं मेरे बारे में। मेरा नाम विवेक है, मैं पिछले आठ साल से बैंकिंग और एसएससी के लिए क्वांट और एडवांस मैथ्स का पार्ट पढ़ा रहा हूँ। मैंने डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स के अंदर पढ़ाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन आपके सामने पूरा है। unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पर भी मैं ऑनलाइन एजुकेटर रहा हूँ और the achiever zone classes Kanpur में चलाता हूँ ऑफलाइन फॉर्म पर। और ये यूट्यूब चैनल एक एफर्ट है आप लोगों के लिए जिसमें आप लोगों को बेस्ट से बेस्ट और एग्ज़ाम ओरिएंटेड अप्रोच की चीज़ें मिल पाएँ और आपका प्रॉपर गाइडेंस हो पाए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का पार्ट। आज हम लोग क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस करने वाले हैं। हमेशा की तरीके आपको क्वेश्चन के साथ साथ वीडियो पॉज करना है और उसके बाद उसे करने के बाद देखें कि आप कितना टाइम ले रहे थे। और इस टॉपिक के अगर बेसिक्स आपने नहीं पढ़े हैं, percentage के बारे में नहीं पता, तो इस पर रिलेटेड सारी की सारी चीज़ें आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो अगर बेसिक्स नहीं क्लियर हैं तो उन्हें ज़रूर पढ़िएगा। percentage की प्लेलिस्ट पर जाकर आप चीज़ों को चेक कर सकते हैं। ओके, तो स्टार्ट कर देते हैं। पेन पेपर लेकर रेडी हैं आप लोग। देखिए ये क्वेश्चन, ये आप लोगों को लास्ट टाइम पे मैंने छोड़ा हुआ था, आप लोगों के लिए आपको दिया था और कई लोगों ने इसका आंसर भी करेक्ट बताया था मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर। देखिए क्या था, बोला गया था in a hotel sixty percent has vegetarian lunch while thirty percent had non vegetarian lunch. एक होटल था जिसके अंदर सिक्सटी परसेंट ऐसे लोग थे जिन्होंने वेजिटेरियन लंच लिया और थर्टी परसेंट ऐसे थे जिन्होंने नॉन वेजिटेरियन लंच लिया। अब फिफ्टीन परसेंट यहाँ पर ऐसे भी थे जिन्होंने दोनों टाइप का लंच लिया और आपसे कहते हैं अगर ninety six persons were present there then how many did not eat either type of lunch. कितने ऐसे थे जिन्होंने किसी भी प्रकार का लंच नहीं लिया। तो आपको पता है इस तरीके से हमें सर्कल तो बनाना ही था। एक सर्कल अपने को बनाना था वेज का और एक सर्कल अपने को बनाना था नॉन वेज का। अब यहाँ पर क्या बोला गया था कि वेजिटेरियन पे पूरा सिक्सटी चाहिए, थर्टी परसेंट नॉन वेजिटेरियन पे चाहिए और फिफ्टीन परसेंट दोनों का पार्ट है जिन्होंने दोनों टाइप का खाया। तो ये फिफ्टीन परसेंट तो हम यहाँ पर लिख सकते थे। अब सिक्सटी परसेंट वेज पे करने के लिए अपने को यहाँ पर फोर्टी फाइव परसेंट फिल करना पड़ेगा और थर्टी परसेंट नॉन वेज का करने के लिए यहाँ फिफ्टीन और रहेगा। तो ओवरऑल आप लोग यहाँ पर अगर देखते हैं तो ओवरऑल फोर्टी फाइव फिफ्टीन मिला के हो गया सिक्सटी और फिफ्टीन और सेवेंटी फाइव परसेंट तो यहाँ पर ऐसे हैं जिन्होंने लंच लिया। तो अभी अगर क्वेश्चन एक आता है आपके सामने कि कितने ऐसे रहे होंगे जिन्होंने लंच नहीं लिया, तो ओवरऑल क्योंकि सेवेंटी फाइव हम लोग देख चुके हैं इन्होंने लंच लिया है और टोटल हंड्रेड थे, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ऐसे रह गए होंगे जिन्होंने लंच नहीं लिया।
ये बात क्लियर समझ गए ना। अब भाई ये 25% किसका होगा? ये जो बेसिक मैंने बताया तो बहुत सिंपल है ना, पहले बता चुका हूँ कैसे फिल करना होता है। ये 25% किसका होगा? 25% इज 96 का होगा, और 25% निकालना मतलब उस वैल्यू का 1/4 करना ही होता है। तो 96 का 1/4 आप लोग कर देंगे तो 96 का हाफ कितना हो जाएगा, 48, 48 का भी हाफ कितना हो जाएगा आपके लिए 24। So 24 will be the answer. तो ये पार्ट क्लियर है आप सभी लोगों को, ठीक है। 96 का 25% निकाल दे। थोड़ा अगर क्लियर फॉर्म पे आप इसको देखना चाहें तो स्लाइड में आप लोगों को दिखा देता हूँ, देख लें इस तरीके से, राइट। अब यहाँ पर, अ, आपको क्या दिख रहा है पूरा कि 60% ने तो यहाँ पर लंच लिया है। कैसे देखिए, 60% ने यहाँ लंच लिया ना, 45, 15 और 15, अ, सॉरी 60 और ये 15 और 75% ने लंच लिया है, तो 25% ने कुछ खाया ही नहीं, और जिन्होंने कुछ नहीं खाया वो क्या है, 25% किसका, 96 का। तो निकाल लेंगे आप लोग इस चीज़ को, 24 इसका आंसर हो जाएगा। ईजी क्वेश्चन था। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। देखें यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं। In an examination 52% students failed in Hindi. एक एग्जाम हुआ जिसके अंदर 52% स्टूडेंट ऐसे थे जो हिंदी में फेल हुए, एंड 42% इन इंग्लिश, 42% इंग्लिश फेल हुए, 17% फेल्ड इन बोथ। अब देखिए इजी टाइप का क्वेश्चन लग रहा है, तो पूछा गया what percent of student passed in both the subjects, कितने स्टूडेंट ऐसे थे जो दोनों सब्जेक्ट में पास हुए। फिर से पढ़िएगा, कुछ डिफरेंट चीज़ यहाँ पर पूछी गई है। अब ये आपको पढ़ने पे डिपेंड करता है कि आपने चीज़ों को सही समझा कि नहीं। बोला गया 52% हिंदी में फेल हुए, 42% इंग्लिश में और 17% दोनों में फेल हुए। अब कितने परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो दोनों में पास हुए? तो अगर Venn diagram क्लियर है तो तुरंत आंसर समझ में आ गया होगा कि भाई बेसिक टाइप का ही है, फेल पे पूरा पूरा दिया हुआ है, कन्वर्टेड भी है। तो अगर हम करें इसको तो देखो, क्योंकि 52% हिंदी में फेल, 42% इंग्लिश में फेल और 17% दोनों में फेल, ऐसा दिया हुआ है, तो इसका Venn diagram बनाते हैं भाई। अब आप लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे, आप कहेंगे कि देखें 17% पहले कॉमन वाला लिख लिया, अब क्योंकि हिंदी में 52 करना है और हिंदी वाले पार्ट को देखें तो यहाँ पर 17 ऑलरेडी हो चुका है, तो 35 अपने को चाहिए। इंग्लिश वाले पार्ट पे देखें तो अपने को 42 करना है, जिसमें से 17 ऑलरेडी हो चुका है, तो अपने को 25 और चाहिए। तो टोटल फेल इन सभी को ऐड करने के बाद आ जाएगा इन तीनों पार्ट्स को, तो कितना आता है ये 77% आता है। अगर पास चाहिए तो 100 में से 77 को सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, आपको मिल जाएगा 23% and 23% is the right answer. ठीक है, सिंपल है ना, तो आप कर सकते हो। और देखते हैं एग्जाम्पल्स। मेरे अकॉर्डिंग बहुत ईजी क्वेश्चन था, यहाँ कोई डाउट नहीं आया होगा। फिर भी कोई भी किसी भी टाइप का डाउट होता है, कमेंट सेक्शन फ्री है आपके लिए, आप वहाँ पूछ सकते हैं। अब ये देखिए क्वेश्चन, ये भी आपका एग्जाम पे आया हुआ क्वेश्चन है। कहते हैं in an examination 80% candidate passed in English while 85% passed in mathematics. एक एग्जाम होता है जिसके अंदर 80% कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो इंग्लिश में पास होते हैं और 85% मैथमेटिक्स में। So there are two subjects, English and mathematics. 73% candidate passed in both these subjects. Okay, then what were the percentage of candidate failed in both? तो ये भी इजी है ना, आप पास के फॉर्म पे पूरा बना सकते हैं और फेल पे ला सकते हैं, क्योंकि देखिए जो पहले पास दिया इंग्लिश में, फिर पास दिया मैथ्स में, और बोथ वाला पार्ट जो दिया हुआ है वो भी पास का ही दिया, तो क्वेश्चन कंपेरेटिवली ईजी है आपके लिए, राइट। कर सकते हैं, बस भरते समय ध्यान रखिएगा। मैंने आपसे कहा था ना कि आप हमेशा क्या करेंगे, पहले कॉमन सेक्शन फिल करेंगे। देखें सारे के सारे डिटेल तो यहाँ पर आपके लिए लिखे हुए हैं। सो क्या है यहाँ पर समझ लें, दो सर्कल, सबसे पहले कॉमन रख दीजिए 73%। अब यहाँ पर जो हम लोगों ने बनाया हुआ है ये पूरा पूरा venn diagram हम लोगों ने यहाँ पर पास के लिए बनाया हुआ है, ठीक है। तो 73 पहले रखा। अब इंग्लिश में पहला सेक्शन है, इंग्लिश के लिए पास कितना चाहिए 80, सो 7% और दे दिया। अब मैथ्स के लिए पास कितना चाहिए 85, तो यहाँ पर अपने लोगों ने 12% और दे दिया। कंप्लीट तो ये हो गया भाई, सेपरेट इंग्लिश भी मैनेज हो गया, मैथ्स भी मैनेज हो गया, और जो आपको बीच का पार्ट दिखाई दे रहा है ये भी पार्ट आपका यहाँ पर मैनेज हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग आपको कोई भी दिक्कत नहीं रही। अब आगे बढ़ते हैं भाई, आगे क्या होगा। अगर टोटल पास की बात करें तो बोला गया कि इन सभी को ऐड कर दीजिए, मीन सेवन थर्ट, सेवेंटी थ्री और ट्वेल्व, तो कितना बन जाता है 92%। तो दोनों में फेल कितने हो गए, 8% बचते हैं। सो इजी क्वेश्चन रहा, ये भी आसान है ना, कोई भी कठिन चीज़ मेरे अकॉर्डिंग तो यहाँ पर मुझे नहीं लग रही है, आप देख सकते हैं भाई, ठीक है। कोई भी डाउट हो आप बिल्कुल, अ, बिना किसी डाउट के, छोटे छोटा डाउट हो आप कमेंट सेक्शन पे लिख के डाला करें, मैं कमेंट पढ़ता हूँ सारे के सारे, रिप्लाई भी करता हूँ, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। इस क्वेश्चन को देखें भाई, कुछ डिफरेंट है क्या कह रहे हैं। In an examination, in an examination what happened, 70% of the candidate passed in English. एक एग्जाम हुआ जिसमें 70% कैंडिडेट ऐसे थे जो आपके इंग्लिश में पास हुए, ठीक है। फिर क्या हुआ, 80% passed in mathematics, so there are two subjects, 80% passed in mathematics. फिर क्या होता है, आपसे बोला गया 80% passed in mathematics, then 144 candidate passed in both. 144 candidate ऐसे हैं जो दोनों में पास हुए। तो क्या पूछा गया था, find the total number of candidate, कितने कैंडिडेट्स थे, कुल संख्या पूछी गई, ठीक है। तो फिर से एक बार पढ़ लेते हैं, नोटिफिकेशन सर कॉन्सेंट्रेशन खराब कर देते हैं। 70% ऐसे तो जो इंग्लिश में पास हुए, 80% मैथ्स में पास हुए और 10% दोनों में पास फेल हो गए। तो दोनों में 144 पास हुए हैं, तो टोटल, अ, क्या पूछा गया, टोटल कितने कैंडिडेट्स थे, ठीक है। चलिए देखते हैं भाई क्या होगा यहाँ पर। सो जस्ट वन सेकेंड, आइए डेटा ध्यान से पढ़ लीजिए, पूरा पूरा डेटा लिखा भी हुआ है यहाँ पर कि इंग्लिश में पास, मैथ्स में पास, दोनों में फेल क्योंकि दिया हुआ था। तो मैंने क्या किया, अभी मैंने बताया था ना आप लोगों को कि अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो या तो पूरा आप उसको पास में करेंगे या तो पूरा आप उसको फेल में करेंगे। तो यहाँ पर देखो बोथ पे जो दिया है वो फेल का पार्ट है, तो हम लोगों ने क्वेश्चन को पूरा पूरा फेल पे कन्वर्ट कर लिया, पास ना करके हमने इसको पूरा फेल पे कन्वर्ट कर लिया। तो इंग्लिश में अगर 70% पास है तो 30% फेल, मैथ्स में 80% पास थे तो 20% फेल, और दोनों में फेल 10 बना लेते हैं इसको भाई। तो ये पार्ट पूरा पूरा पार्ट हम लोग फेल पे बनाने जा रहे हैं।
तो सबसे पहले क्या करें, कॉमन सेक्शन लिख लेते हैं टेन परसेंट। अब इंग्लिश पे थर्टी परसेंट चाहिए तो ट्वेंटी और एक्स्ट्रा ऐड कर दीजिए, सिंपल। देखो थर्टी पूरा हो गया। और मैथ्स में ट्वेंटी चाहिए तो मैथ्स का जो ट्वेंटी वाला पार्ट है इस पर टेन ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है ये पार्ट, तो आप इस पर टेन परसेंट और देते हैं। अब फेल को देखें तो इन सभी को ऐड कर दीजिए, देखिए कितना बनता है अपने पास फोर्टी, तो पास कितना होता है सिक्सटी। अब क्वेश्चन में ही तो बोला गया था ना कि ये जो पास हुए थे, यहाँ देख लीजिए जो पास हुए थे ये कितना थे वन हंड्रेड एंड फोर्टी फोर, तो ये जो सिक्सटी परसेंट है इसी की वैल्यू वन फोर्टी फोर के बराबर है। और आपसे हंड्रेड परसेंट पूछा, बिल्कुल सिंपल काम कर लीजिए। देखिए आप वन परसेंट निकाल के भी कर सकते हैं, या आपको पता है सिक्सटी से टेन से सिक्स से डिवाइड कर दें तो टेन परसेंट की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ जाती है। अभी आपके माइंड के ऊपर जैसा आपको सही लगे, मुझे इस तरीके से सही लगा कि सिक्सटी से टेन पे आना मुझे आसान लगा, डिवीजन में जा रहा था, और फिर टेन से हंड्रेड जाने के लिए केवल एक जीरो ही तो यहाँ पे लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई ऐसी ट्रिक नहीं है, आप जैसे कंफर्टेबल हो चीज़ों के साथ उस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं और अपना आंसर निकाल सकते हैं। तो ये बात क्लियर है ना आपको? चले नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन सिंपल सा था भाई, बस इतना ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर बोथ वाला जो पार्ट था वो फेल में था, और क्योंकि बोथ वाला पार्ट यहाँ पर फेल पे दिया हुआ था तो इस वजह से आपको क्या करना पड़ा, यहाँ पर इसका कन्वर्जन करना पड़ा। आपने पूरा पूरा फेल पे कर लिया, पास पे होता तो वैसा। अब ऐसे क्वेश्चन आते जाते हैं। हाँ, ये जो इस तरीके से मिक्स वाला पार्ट आता है इस पर ज़रूर स्टूडेंट्स को कई बार कुछ ना कुछ डाउट्स होते हैं। तो जितना बेसिक बता दिया है उसके अकॉर्डिंग आपको कोई डाउट होने भी नहीं चाहिए। समझ में आ रही ना भाई सारी की सारी बातें? चलिए नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं। ये देखें क्वेश्चन पढ़ के देखें क्या है, कुछ डिफरेंट है क्या है यहाँ पर। तो आपसे क्वेश्चन में क्या बोला गया यहाँ पर, आपसे कहते हैं कि एक स्कूल है, उसमें forty percent of the students play football. School में फोर्टी परसेंट स्टूडेंट फुटबॉल खेलते हैं, फिफ्टी परसेंट प्ले क्रिकेट, पचास परसेंट क्रिकेट खेलते हैं, eighteen percent of the student play neither football nor cricket. मतलब ये ऐसे स्टूडेंट है जो खेलते ही नहीं, पूरा एक्सक्लूड का पार्ट है, ठीक है। तो पूरा हंड्रेड परसेंट बनेगा और उसमें एक्सक्लूडिंग पार्ट कुछ होगा और खेलने वाला पार्ट कुछ और है। तो अभी अगर आप देखें तो क्या बोलता है भाई, forty percent, fifty percent and eighty percent of the student neither play football nor cricket. भाई यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंजेस दिखाई दे रहे हैं और इसको करने का तरीका भी थोड़ा सा अलग होगा, ठीक है ना, करने का तरीका थोड़ा अलग जरूर होगा। तो आपसे क्या बोला गया यहाँ पर, find the percentage of the students playing football, find the percentage of the student playing both. ऐसे स्टूडेंट का percentage बताइए जो दोनों खेलते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, इसको आप पॉज करके करने की कोशिश जरूर करें। पिछले तो सारे बिल्कुल ईजी थे, ऐसे क्वेश्चन को ट्राई जरूर करें कि आप इन्हें पॉज करें और चेक करके देखें कि क्या होना चाहिए यहाँ पर। भाई देखो यहाँ पर मैं हिंट आपको दे दूँ, यहाँ पर फॉर्मूले का यूज़ होगा। बहुत बेसिक सा फॉर्मूला ज़रूर है, लेकिन उसका यूज़ यहाँ पर होने वाला है। फॉर्मूला क्या था किसी को याद है? ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी पर रिलेट करता हुआ venn diagram पे फॉर्मूला बनता था। क्या बनता था? एन, जैसे मान लीजिए कोई दो वैल्यूज़ है ए और बी, उनके बारे में बात कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर बात कर रहे हैं फुटबॉल और क्रिकेट के बारे में, तो ए यूनियन बी क्या होता था जो दोनों पे एक साथ है मिला के, और ए इंटरसेक्शन बी क्या होता था जो दोनों के बीच में कॉमन है, मीन्स फुटबॉल और क्रिकेट में जो कॉमन होगा। तो आपने पढ़ा है ना कि N A union B equals N A plus N B minus N A intersection B.
या फिर N A intersection B equals किसके होगा, N A plus N B minus N A union B. ये चीज़ें पता है आप लोगों को, नहीं पता तो भाई नोट कर लो, देखो आपके सामने लिखा हुआ है। अब यहाँ पर क्या है, थोड़ा क्वेश्चन को ध्यान से जरूर समझिएगा, बहुत ज़रूरी है समझना। देख लें यहाँ पर आपसे बोला गया है पहला जो 18% प्ले नन है, ठीक है, 18% कुछ भी नहीं खेलते। इसका मतलब क्या होता है कि 82% तो ऐसे हैं जो फुटबॉल खेलेंगे या फिर क्रिकेट खेलेंगे या फिर दोनों खेलेंगे। ठीक, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लिया है ना। 18% ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं खेलते हैं, ध्यान से समझिएगा, 18% ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं खेलते, मतलब 82% तो ऐसे जरूर होंगे जो फुटबॉल खेलेंगे या क्रिकेट खेलेंगे या दोनों खेलेंगे। अब इसमें से ऐसे भी हो सकते हैं जो फुटबॉल खेलते हों, ऐसे भी होंगे जो केवल क्रिकेट खेलते होंगे, या ऐसे भी होंगे जो दोनों खेलते होंगे। ठीक है, तो ये 82% आता है, ये बात क्लियर हो जाती है आपको, ध्यान से समझना। अब फॉर्मूला यहाँ पर क्या है, फॉर्मूला अपने पास ये है कि एन ए यूनियन बी क्या होता है भाई, N A plus N B minus N A intersection B. अभी मैंने आपको बताया, लर्न भी होगा, नहीं पता तो याद कर लेना इसको। तो भाई इसकी जगह 82 रख दिया क्योंकि एन ए यूनियन बी अभी हम लोगों ने निकाला। ठीक है, दोनों में कॉमन, एक खेले दो खेले या दोनों खेले कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, पहले पार्ट के लिए 40 वैल्यू दी गई थी, दूसरे के लिए 50 दी गई थी, क्वेश्चन पे दिया हुआ था। और एन ए इंटरसेक्शन बी आपको यहाँ से निकालना है, तो एन ए इंटरसेक्शन बी क्या आता है, 8%। अब ये 8% का पार्ट क्या है, जो एक्सक्लूडेड है, ठीक है, जो एक्सक्लूडेड पार्ट है, तो ये क्या है, 8%। आपने कहा कि सर यहाँ पर एन ए यूनियन बी क्या है, दोनों को मिला के जो पार्ट बोला गया 82, ठीक है, एन ए क्या है 40 और ये क्या है 50। अब यहाँ पर 8% बचता है, इसका मतलब 8% क्या है, ये ऐसे हैं जो दोनों के दोनों के बीच में कॉमन होने वाले हैं। ठीक, तो अब बना के भी देख लें इस चीज़ को, क्योंकि जब तक आप ऐसे में स्ट्रक्चर्स नहीं बनाएंगे तो चीज़ें क्लियर नहीं होंगी। तो हम दोनों के बीच फुटबॉल और क्रिकेट में बना लिया, ठीक है, थोड़ा इसको जूम इन कर लेते हैं, देखिएगा, हाँ इतना सही है। हाँ, अब देखें फुटबॉल और क्रिकेट में आप लोगों ने बना लिया यहाँ पर इस पे, तो क्या बोला गया आप लोगों से कि भाई पहला पार्ट फुटबॉल दूसरा क्रिकेट। अभी 8% जो दोनों के बीच कॉमन पार्ट है ये समझ गए आप लोग। अच्छा, 8% अगर कॉमन समझ गए तो ये देखिएगा यहाँ पर जो 18% है वो हमने अलग से भी रख दिया क्योंकि ये कहीं पर इंक्लूड ही नहीं होते। अब फुटबॉल पे अपने को कितना चाहिए था, 40 चाहिए, football N A that is football 40 है, और 40 बनाने के लिए इस पर 32% और चाहिए। N B that is cricket 50 चाहिए, तो इसके लिए हमें 8 ऑलरेडी है तो 42 और दे देंगे तो ये कितना बन जाएगा, 50 बन जाएगा। और चेक करके देख लें, सब कुछ मिलाने के बाद 82 बनता है, इन सभी को ऐड कर लेंगे तो 82 बनेगा, मीन्स 32, 8 और 42 ऐड करके देख लें 82 बन रहा है। सो 18% ये पूरा पार्ट हो गया। तो यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर फॉर्मूले का यूज़ हुआ और मैंने पूरी वैल्यू निकाली। ये क्वेश्चन एग्जाम पे आया हुआ क्वेश्चन था आपका, तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें जरूर।
अब बात ये आती है सर आपने क्लास में बेसिक तो बता दिया हम कैसे करें। तो सबसे पहला स्टेप जो होता है उसके लिए आप क्या किया करें कि आप प्रीवियस ईयर की बुक उठा के उसके क्वेश्चंस को जरूर लगाएं, इधर उधर परेशान होने की नीड नहीं है। ये स्टूडेंट की सबसे बड़ी दिक्कत होती है, आपको बता दूं। सबसे पहले बेसिक की नीड है। यहाँ पर मैं आपको पढ़ाऊंगा भी वैसे ही, अभी मैं आपको सीधे सीधे एकदम से ऐसे टफ क्वेश्चन ला के रख दूँ, आराम से दस क्वेश्चन ऐसे फॉर्म करे आ सकते हैं जो किसी से ना हिले यहाँ पर, ठीक है। लेकिन उससे आप सीखेंगे नहीं, आप डिमोटिवेट होंगे। मेरा वो मोटिव नहीं है, मैं आपको यहाँ पर चीज़ें सिखाना चाहता हूँ। तो अभी मैं चीज़ें आपको सिखा रहा हूँ। टफ क्वेश्चंस भी करेंगे हर तरीके के, बैंकिंग के भी, एसएससी, सीडीएस, हर तरीके के क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं जो जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लेकिन पहले एक बेसिक जानना बहुत ज़रूरी है। सो ये फॉर्मूला आपको क्लियर होना चाहिए। और अब जानने के लिए कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आप जो भी रिस्पेक्टिव एग्जाम दे रहे हैं उसके रिलेटेड प्रीवियस ईयर जरूर उठाया करें। और बाकी प्रैक्टिस मैं आपको बताऊंगा आगे, इन्फॉर्म भी कर दूंगा कौन सी बुक्स लेनी है, क्या कैसे पढ़ना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा ना भाई, फॉर्मूला अलग था और क्वेश्चन डिफरेंट था। अच्छा क्वेश्चन बोला गया है यहाँ पे इसको, क्योंकि थोड़ा लीक से हटके था। बहुत बुक में मैंने सर्च किया तो एक ही दो क्वेश्चन ऐसे मिले थे, बहुत ज़्यादा डिफरेंट मुझे मिले भी नहीं, राइट। और भी तरीके तो बहुत सारे होते हैं, बहुत चीज़ें पढ़ाई जा सकती हैं, क्योंकि भाई venn diagram बहुत बड़ा है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें ही यहाँ पर मुझे पढ़ानी है, राइट। तो आप लोगों को ही पता है, आप लोग समझदार हैं, ज़्यादा इसकी नीड नहीं है। तो चलिए और देखते हैं, एक क्वेश्चन और है, इसे ट्राई करें। ये भी थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, और पूछा गया है, एग्जाम पे आ चुका है पहले। तो यहाँ पर क्या बोला गया कि एक ग्रुप है और इस ग्रुप में 70% कैन स्पीक इंग्लिश, 70% ऐसे हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं, 65% कैन स्पीक हिंदी, 65% ऐसे हैं जो हिंदी पढ़ सकते हैं, and 27% of the students can speak none of the two language. इसमें से 27% स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो कुछ बोल ही नहीं सकते, अनपढ़ हैं, ठीक है। अच्छा, बोल तो सकते होंगे <laughs> कोई और लैंग्वेज बोल रहे होंगे, बोलना तो आसान है ना, अ, कि बोलने की बात हो रही, पढ़ने की बात नहीं हो रही यहाँ पर। Then what percent of the group can speak both the language, कौन से ग्रुप ऐसे जो और लैंग्वेज हो सकता है, तो जापानी हो या कहीं और का हो जिसे नहीं आती इंग्लिश, चलो जो भी है। तो फिर से एक बार पढ़ दो, 70% इंग्लिश बोलते हैं, 65% हिंदी बोलते हैं, 27% ऐसे हैं जो उनमें से कुछ भी नहीं बोलते। Then what percent of the groups can speak both the language, कितने ग्रुप ऐसे, ग्रुप में कितने परसेंट ऐसे जो दोनों लैंग्वेज बोलते हैं। अब इसको ध्यान से समझिएगा, अच्छा क्वेश्चन है ये, कैसे बनेगा, आप चाहो तो इसको ट्राई जरूर करो, बिल्कुल ट्राई करिए। और ऑप्शंस आपके सामने हैं, इसके बाद हम लोग इसके सॉल्यूशन पे चलते हैं, देखें क्या होगा। चलिए देखो भाई क्या होने वाला है, ध्यान से समझिएगा। आपसे बोला गया था कि 27% ऐसे हैं जो कोई भी लैंग्वेज स्पीक नहीं करते। अब थोड़ा सा ऐसा कॉन्सेप्ट आप पिछले वाले क्वेश्चन देख चुके हैं, तो 27 को हमने पहले ही अलग रख दिया। फिर क्या बोला गया, 73% स्पीक इंग्लिश और हिंदी और बोथ। 73% ऐसे हैं जो इंग्लिश बोल लेते हैं या हिंदी बोल लेते हैं या फिर दोनों के दोनों बोल लेते हैं।
ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा ध्यान से समझिएगा, मुझसे कॉमन का सेक्शन पूछा गया ना कि भाई कितने ऐसे जो दोनों बोले थे और उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं, तो कंफ्यूज नहीं होना, परेशान नहीं होना, एक्स ले लें। अब एक्स मेथड कोई बुरा नहीं है जहाँ तक आपका आंसर मिल रहा है, आंसर आना चाहिए कैसे भी आए। सो आपने क्या किया, एक्स ले लिया, ये जो दोनों बोल रहे हैं। अपने को पता है सेवेंटी परसेंट ऐसे हैं जो हिंदी बोल सकते हैं, तो सेवेंटी परसेंट अगर हिंदी बोल सकते हैं तो अब देखिए ये हिंदी वाला सेक्शन सर्कल दिख रहा है जो अभी मैंने किया, इसमें से एक्स ऑलरेडी हो चुका है, तो बचा हुआ पार्ट जो ओनली हिंदी का होगा, ये जो पार्ट अभी आप देख रहे हैं ना, इधर वाला पार्ट, ठीक है, पेन का कलर यहाँ चेंज कर लेते हैं, ये जो इधर पार्ट आप लोग देख पा रहे हैं, ये पार्ट देखें, इधर ये जो दिखाई दे रहा है ये पार्ट, अब ये काफ़ी गंदा हो चुका है यहाँ पर, चलो फिर से बना लेते हैं। ये पार्ट जो दिख रहा है ये होगा ओनली हिंदी का, तो सेवेंटी माइनस एक्स हो गया। अब जरा बात करते हैं हम लोग किस पार्ट पे, हम लोग बात करते हैं इंग्लिश वाले पार्ट पे। तो इंग्लिश वाले पार्ट पे क्या होगा भाई, इधर देखें, इस पे अपने कितने चाहिए थे, इंग्लिश वाले पार्ट पे सिक्सटी फाइव चाहिए और उसमें एक्स ऑलरेडी आ चुका है, तो बचा हुआ ये जो पार्ट आएगा ये कितना हो जाएगा आपके लिए, सिक्सटी फाइव माइनस एक्स हो गया। पूरे को ऐड कर लें, पूरा पूरा, क्योंकि अपने को पता है ओवरऑल तो हंड्रेड ही जाना है ना, या कैसे भी पूरे को हंड्रेड से कर लें, या आप चाहें तो केवल इस सेवेंटी थ्री से पूरे कर सकते हैं क्योंकि दोनों का पार्ट दिया है। तो सेवेंटी थ्री में क्या आ जाएगा, हिंदी वाले आ जाएंगे, इंग्लिश वाले आ जाएंगे, दोनों वाले भी, तो सभी को ऐड कर लें, मीन सेवेंटी माइनस एक्स, क्लियर कर लेते हैं इसको, वापस से अपने कलर पे आ जाएं, ठीक है। आइए देखिए, अब ये सेवेंटी थ्री में क्या आएंगे, सेवेंटी थ्री देखिए ये पूरा सेक्शन है यहाँ से लेके यहाँ तक, अभी जो मैंने मार्क किया, तो इसमें आएंगे सेवेंटी माइनस एक्स, फिर ये वाला पार्ट, तो सेवेंटी माइनस एक्स हो गया, ये पार्ट हो गया जो कॉमन है, और सिक्सटी फाइव माइनस एक्स। इसका मतलब एक्स की वैल्यू क्या आती है, sixty two. So sixty two is the part that can speak both languages that are what, Hindi and English, ठीक है। तो ये बासठ परसेंट ऐसे हैं जो दोनों ही लैंग्वेजेस को बोल सकते हैं। तो क्लियर समझ में आया, समझ गए ना किस तरीके से venn diagram बन सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ बेसिक्स क्वेश्चन थे जो लास्ट क्लास से भी रिलेट कर रहे थे, और कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी थे थोड़े अलग भी दिखाई दिए। अभी आप और ढूंढें कितने आपको मिल पाते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी, मेरे साथ साथ आपको भी मेहनत यहाँ पर करनी है, ठीक है। तो I think ये पार्ट आपको क्लियर समझ में आया होगा, कोई डाउट तो यहाँ पर नहीं बचा होगा। और अगर कोई भी दिक्कत नहीं है तो सबसे पहले आप इसको वापस से एक बार रिवाइज करिएगा, चीज़ों को ध्यान से समझिएगा, देखिएगा, और कोई भी डाउट हो तो मुझसे ज़रूर पूछें, ठीक। तो ये venn diagram का पार्ट था। I am very sure कि आप सभी को क्लियर अच्छे से समझ में यहाँ पर आया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया है तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप पहली बार आए, क्योंकि वीडियो मैं रोज़ डालता हूँ। अगले वीडियो का नोटिफिकेशन तभी मिलेगा जब आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा। हमारे जितने भी फेसबुक पर ग्रुप हैं या फेसबुक पेज है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर भी हमारा चैनल है जिसको आप फर्दर अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये सारे के सारे जो हैं, इन सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। और अगर वीडियो पसंद आए, अगर पसंद आए यहाँ तक आए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर कर दें ताकि सभी को ये यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिले। ठीक है, बिल्कुल फ्री है, डिस्ट्रीब्यूट करो यार इस चीज़ को। ठीक है, जितना ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट होगा, जितना ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, उतना ही हम लोग को और अपने अंदर से मोटिवेशन आता है कि भाई और वीडियोस बनाओ, स्टूडेंट्स को अच्छे लग रहे हैं, क्या फीडबैक उनका आपको हमें पता चल पाता है। ठीक है, तो इस सब के लिए हमारे साथ बने रहें। मैं आपको मिलूंगा फिर से अगली बार नए वीडियो पर आ, कल के ही दिन। तो चलिए मिलते हैं, बाय।